SHARE CAPITAL की BALANCE SHEET बहुत परेशान करती है ना। अगर मैं तुम्हें बोलूं कि मैं पूरी की पूरी BALANCE SHEET सिर्फ एक कैलकुलेटर पे तुमसे बनवा लूंगा तो मानोगे नहीं ना? जल्दी से कैलकुलेटर लेके आ जाओ और हम शुरू करेंगे BALANCE SHEET preparation on calculator. So guys, सबसे पहली चीज, लिखने की जल्दी मत करना। मैं डिस्क्रिप्शन में pdf की पूरी लिंक डाल दूंगा, pdf डाउनलोड कर लेना और फिर आराम से लिख लेना। जब मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं तो पूरा फोकस होगा एक्सप्लेनेशन पार्ट पे। तो यार पेन पेंसिल नीचे रख दो, हाथ में होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेटर। तो दोस्तों यहां पे मैंने ऑलरेडी एक क्वेश्चन प्रिपेयर कर लिया है तुम लोगों के लिए। मैं तुम्हें पहले इसका पूरा डेटा समझाता हूं। तो यार यहां पे सबसे पहले है एक लाख शेयर्स। तो यार ये है number of shares offered, company ने पब्लिक को कितने शेयर्स ऑफर करे। इसके बाद है ये one lakh fifty thousand shares कि पब्लिक ने कितने शेयर्स अप्लाई करे। तो कंपनी ने ऑफर करे एक लाख शेयर्स, पब्लिक ने मांगे डेढ़ लाख शेयर्स। मतलब हाँ, ये ओवर सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन है। अब यार सोचने वाली बात है कि अगर एप्लीकेशन आई डेढ़ लाख पर पब्लिक को कंपनी दे पाएगी सिर्फ एक लाख शेयर्स, तो कंपनी किसको देगी, कितने शेयर्स देगी, देखना पड़ेगा। तो देखो यहां पे मैंने नोट डाउन कर रखा है कि कंपनी ने कितने शेयर्स मांगने पे कितने शेयर्स अलॉट करे। तो यार ये जो दस हजार है ना, ऐसे शेयर होल्डर्स जिन्होंने दस हजार शेयर्स मांगे थे, हमने उनको तो कर दिया रिजेक्ट, टोटल बेइज्जती, एक शेयर भी नहीं दिया। नेक्स्ट है ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स मांगने पे पूरे के पूरे ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स अलॉट करे। क्यों भाई, दामाद थे क्या? हो भी सकते, हमें क्या पता। पर कंपनी ने जो सेकंड कैटेगरी बनाई वहां पे ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स मांगने पे पूरे ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स दिए, बराबर। नेक्स्ट है प्रो राटा, एक लाख बीस हजार शेयर्स मांगने पे अस्सी हजार शेयर्स अलॉट हुए। तो यार बारह शेयर्स मांगने पे आठ शेयर्स दिए, मतलब तुम बोल सकते हो हर तीन शेयर मांगने पे दो शेयर दिए। तो कंपनी ने डेढ़ लाख जो एप्लीकेशन आई थी उसको एक लाख शेयर्स कैसे दिए, ये तीन जो कंडीशंस है, जो केसेस है, यहां पे बताया गया है कि कितने शेयर्स मांगने पे कितने शेयर्स अलॉट हुए। चलो जल्दी से देखते हैं एक शेयर कितना था। तो एक शेयर की फेस वैल्यू थी दस रुपए और उस पे जो प्रीमियम है वो है पांच रुपए। मतलब कोई अगर मुझसे पूछे कि सर फेस वैल्यू कितनी, तो मैं बोलूंगा दस रुपए। कोई मुझसे पूछे एक शेयर पे प्रीमियम कितना, तो मैं बोलूंगा पांच रुपए। और कोई मुझसे पूछे कि सर इशू प्राइस क्या थी, तो इशू प्राइस है पंद्रह रुपए। कुछ भी नोट डाउन करने की जरूरत नहीं यार, pdf दे दूंगा ना यार लिंक में, मस्ती से समझो मैं जो समझा रहा हूं। अब एप्लीकेशन पे कितना रुपया मंगवाया, तो दो रुपए फेस वैल्यू के, एक रुपया प्रीमियम, तो टोटल एप्लीकेशन हो गया तीन रुपए का। सिमिलरली अलॉटमेंट पे फेस वैल्यू चार रुपए और प्रीमियम के दो रुपए, तो टोटल हो गया छह रुपए। सेम ऐसा ही फर्स्ट कॉल पे फेस वैल्यू के तीन रुपए, प्रीमियम का एक, तो टोटल हो गया फर्स्ट कॉल चार रुपए का। सेकंड कॉल पे फेस वैल्यू एक रुपया, प्रीमियम एक रुपया, तो टोटल कॉल कितना हो गया सेकंड कॉल पे दो रुपए। तो यार ये जो ऊपर वाली लाइन है ना, ये पूरा का पूरा फेस वैल्यू है और ये जो है ये है आपका प्रीमियम का अमाउंट, बस इतना सा ध्यान रख लेना। अब यहाँ पे दो शेयर होल्डर है, तो यार नए नए दूल्हा दुल्हन को बुला लेते हैं यार। तो एक है हमारा रणबीर और एक है हमारी आलिया। मतलब एज ऑफ नाउ तो यार आलिया ही है, बाद में पता नहीं, अगर कोई वीडियो एक साल बाद देख रहा है तो मैं गारंटी नहीं दे सकता कि रणबीर के साथ आलिया होगी या कोई और होगा, बराबर बात। चलो तो यार रणबीर ने पांच सौ शेयर्स अप्लाई करे, number of shares applied by the Ranbir is पांच सौ शेयर्स एंड उसको शेयर्स अलॉट हुए पांच सौ। तो रणबीर ने पांच सौ शेयर्स मांगे और पांच सौ शेयर्स मिले। रणबीर ने एप्लीकेशन तो पे कर दिया साहब, इसलिए टिक मार्क है, पर रणबीर ने अलॉटमेंट पे नहीं करा, फर्स्ट कॉल पे नहीं करा, इसलिए यहां पे है क्रॉस। तो टिक मार्क का मतलब पैसा आ गया, क्रॉस का मतलब पैसा नहीं आया। रणबीर के शेयर्स फर्स्ट कॉल के बाद ही फोरफिट हो गए, मतलब रणबीर से हमने सेकंड कॉल बुलवाया ही नहीं था, बराबर बात।
अगर मैं बात करूं आलिया की, तो आलिया ने 600 शेयर्स मांगे थे, आलिया ने 600 शेयर्स मांगे थे, पर उसको मिले कितने? 400 शेयर्स। तो number of shares applied by Alia 600 and number of shares allotted to her is 400 shares. इतना डेटा समझ में आया। अब यार टिक मार्क और उसकी तो वही कहानी है, आलिया ने एप्लीकेशन पे करा, अलॉटमेंट पे करा, तो यहाँ पे टिक मार्क लगा दिए। बट आलिया ने फर्स्ट कॉल पे नहीं करा, सेकंड कॉल पे नहीं करा, इसलिए यहाँ पे आ गया क्रॉस। तो जहाँ पे क्रॉस है वहाँ पे कॉल्स इन अरियर निकलेगा। इसके शेयर्स हमने फोरफिट कर दिए सेकंड कॉल के बाद, बराबर बात। अब यहाँ पे एक चीज इंपॉर्टेंट है, हमें यहाँ पे री इशू की इंफॉर्मेशन दी हुई है कि यार ये जो रणबीर है ना, जिसके 500 शेयर्स फोरफिट हुए थे, उसके 300 शेयर्स री इशू है 9 रुपए के हिसाब से, तो यह है री इशू डिटेल्स। एंड आलिया की बात करूं, जिसके 400 शेयर्स फोरफिट हुए थे, उसमें से हमने 300 शेयर्स री इशू करे पर 8 रुपए के हिसाब से। तो यार ये था मेरा बेसिक क्वेश्चन की पूरी गाइडलाइन। अब मुझे पता है कि तुम्हारी आत्मा कलप रही होगी कि सर लिख ले क्या, लिख ले क्या, लिख ले क्या। चलो एक काम करो, वीडियो को पॉज करो, मैं यहां से हट जाता हूं और पहले ये पूरा फ्लो चार्ट अपने सामने एक नोटबुक में यार पूरा नोट डाउन कर लो। उसके बाद सिर्फ कैलकुलेटर होगा, फ्लो चार्ट होगा और मेरे कॉन्सेप्ट्स होंगे। तो मैं हट रहा हूं अराउंड 10-15 सेकंड के लिए, तुम वीडियो को पॉज करके ये पूरा फ्लो चार्ट एक बार नोट डाउन कर लो। तो यार उम्मीद करता हूं कि तुमने ये पूरा फ्लो चार्ट अपनी नोटबुक में यार नोट डाउन कर लिया है। अब कुछ भी नहीं करना है, तुम्हें सिर्फ अपने हाथ में एक कैलकुलेटर रखना है और मजे करने हैं, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट मैं अभी तुम्हारे दिमाग में डालूंगा ना, तुमको सुन के मजा आ जाएगा। तो यार सबसे पहले बात करते हैं कि हमें जब BALANCE SHEET बनानी है तो लाइबिलिटी साइड पे सबसे ऊपर आना चाहिए SHARE CAPITAL। तो यार BALANCE SHEET के अंदर SHARE CAPITAL का जो अमाउंट कैलकुलेट होता है वो कैसे कैलकुलेट होता है। अब यहां पे मैं तुम्हें एक ट्रेडमार्क लाइन दूंगा, ये लाइन याद कर लेना, तुम्हारे आंसर्स अपने आप सही आ जाएंगे। तो यार यहां पे जो लाइन है that is जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू। क्या बोला? जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू। ओ भाई गाने बाद में पढ़ा लूं मैं, पहले निकल यहां से। सो भाई बार बार डिस्टर्ब करने आ जाते हैं यार ये फरहान अख्तर और वगैरह वगैरह, अपन कॉन्सेप्ट पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं यार। सो यार बात कर रहा था मैं SHARE CAPITAL की, तो BALANCE SHEET में जब हम SHARE CAPITAL का अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो इसकी जो टैगलाइन है, जो ट्रेडमार्क लाइन है, that is जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू। Now what do you mean by जिंदा shares? End of the day आपके कितने शेयर्स एक्टिव है, एंड ऑफ द डे आपके कितने शेयर्स एक्टिव है, इसको आप बोलते हो जिंदा शेयर्स। तो यार याद करो, कंपनी ने, कंपनी ने कितने शेयर्स एक्चुअली ऑफर करके अलॉट करे थे? कंपनी ने ऑफर करे 1 लाख शेयर्स, पब्लिक ने मांगे 1.5 लाख शेयर्स, पर कंपनी शेयर्स कितने अलॉट कर पाएगी? 1 लाख। तो number of shares allotted is 1 lakh, बराबर। तो यार कंपनी ने जन्म दिया 1 लाख शेयर्स को, कंपनी ने कितने शेयर्स को जन्म दिया? 1 लाख शेयर्स को, बराबर। कुछ समय बाद यार रणबीर ने नाटक करा, रणबीर ने अलॉटमेंट पे नहीं करा, फर्स्ट कॉल पे नहीं करा, फिर उसके शेयर्स क्या कर दिए गए? फोरफीट कर दिए गए। तो यहां पे देखो यार, रणबीर के 500 शेयर्स फोरफीट कर दिए। फोरफीट का मतलब होता है कैंसिल कर देना, मतलब रणबीर के 500 शेयर्स को साथ तुमने चूरा फूंक दिया, तुमने 500 शेयर्स मार दिए। तो यार मुझे चाहिए जिंदा शेयर्स। कंपनी ने पैदा करे 1 लाख शेयर्स, जिसमें से रणबीर के 500 शेयर्स आपने मार दिए फोरफीट करके, आलिया के 400 शेयर्स, देखो जितने शेयर्स आप अलॉट करोगे उतने ही कैंसिल करोगे, उतने ही फोरफीट करोगे। तो रणबीर को कितने शेयर्स अलॉट हुए थे? 500, एंड आलिया को कितने शेयर्स मिले थे? 400। तो आपने रणबीर के 500 और आलिया के 400 शेयर्स मार दिए, फोरफीट कर दिए, कैंसिल कर दिए, तो उसको हटा दो यार, अब वो शेयर जिंदा बचे ही नहीं है।
पर उसके बाद आपने रणबीर और आलिया के शेयर्स को री इशू करा, इसको बोलते हैं पुनर्जन्म। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? पुनर्जन्म। तो जब आप शेयर्स री इशू करते हो तो शेयर्स का वापस से रीबर्थ हुआ है, तो रीबर्थ को मैं बोल रहा हूं पुनर्जन्म। तो यार रणबीर के 300 शेयर्स री इशू हुए एंड आलिया के भी 300 शेयर्स री इशू करे। तो अब जो कैलकुलेशन निकलेगा ये होगा नंबर ऑफ शेयर्स जिंदा। तो जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू क्या चाहिए था? जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू। तो यहां पे देखो मैंने लिखा है जिंदा शेयर्स, तो आपने टोटल कंपनी ने कितने शेयर्स ऑफर करे, कितने शेयर्स पैदा करे, 1 लाख, उसमें से कितने शेयर्स फोरफिट कर दिए मतलब मार दिए 500 और 400। फिर कितने शेयर्स का पुनर्जन्म हुआ तो ये वापस से जिंदा हो गए 300 प्लस 300। जो शेयर्स री इशू करे उनको ऐड कर दिया, तो ये तो आ गए यार जिंदा शेयर्स। अब जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू बोला है तो फेस वैल्यू होती है 10 रुपए। तो यहां पे जल्दी से यार कैलकुलेटर निकालो, मेरे हाथ में भी कैलकुलेटर है तो मैं जो बोल रहा हूं वो मैं टाइप कर रहा हूं, तुम भी करो यार। सबसे पहले तो श्री गणेश कर लेना चाहिए कैलकुलेटर पे, मतलब ऑन दबा लेना चाहिए। तो यार कंपनी ने 1 लाख शेयर्स ऑफर करे थे, 1 लाख शेयर्स को जन्म दिया था, तो कैलकुलेटर पे मैंने टाइप करा 1 लाख माइनस द हत्या, द मर्डर। तो मर्डर के लिए 500 शेयर्स क्या कर लेंगे यार, माइनस माइनस 400 शेयर्स जो अपन ने आलिया के मारे, तो अब बचा 99 100, ये है अभी जिंदा शेयर्स। पर फिर पुनर्जन्म हुआ, तो पुनर्जन्म में 300 रणबीर के और 300 आलिया के, तो 600 शेयर्स मैंने ऐड कर दिए। तो यार 99,700 शेयर्स, 99,700 शेयर्स जिंदा शेयर्स है और इसकी फेस वैल्यू है 10 रुपए, तो टोटल अमाउंट आ जाएगा 9,97,000। तो मैंने यहाँ पे BALANCE SHEET का फॉर्मेट ऑलरेडी बना लिया है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं यार nine lakh ninety seven thousand subscribed and fully paid में। अभी subscribed and fully paid versus subscribed and not fully paid, ये किसी और वीडियो में यार झगड़ा समझ लेंगे। अभी तो मेरे साथ बस लिख लेना कि SHARE CAPITAL is nine lakh ninety seven thousand. वापस से बोल रहा हूं, पेन नीचे रख दो, नोट डाउन करने की जल्दी मत करो, मैं इसकी pdf भेज दूंगा, अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट जाना चाहिए दिमाग में। सो भाइयों एक बार फिर से बात करते हैं हम लोग SHARE CAPITAL की। तो यार मुझे बताओ SHARE CAPITAL की टैगलाइन, ट्रेडमार्क लाइन क्या है? तो ट्रेडमार्क लाइन है जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू। जिंदा शेयर्स कैसे निकलेंगे? नंबर ऑफ शेयर्स ऑफर्ड, जितने शेयर्स को आपने जन्म दिया, माइनस फोरफिटेड शेयर्स, उसमें से कितने शेयर्स को आपने मार दिया, कैंसिल कर दिया, प्लस द रीइश्यूड शेयर्स, मतलब प्लस द पुनर्जन्म। इससे आपको मिलेगा कि एंड ऑफ द डे कितने शेयर जिंदा है और इनटू उसकी फेस वैल्यू करना है, बात खत्म। आपके पास में कैलकुलेटर पे आ जाएगा SHARE CAPITAL का अमाउंट। अब बात करते हैं सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व की। तो हमारी BALANCE SHEET में लायबिलिटी साइड पे जो सेकंड चीज आएगी under the heading reserves and surplus, उसमें सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व। अब यार इसकी भी कोई ट्रेडमार्क लाइन है क्या? क्या इसकी भी कोई टैगलाइन है क्या? बिल्कुल है यार। इसकी टैगलाइन क्या है? तू जो मिला हुआ सब हासिल।
तू जो मिला तो हो गया सब हासिल।
तू जो मिला हुआ सब हासिल। मतलब यहां पे हमें सिंपल कैलकुलेशन करना पड़ेगा कि कौन से शेयर्स पे कितना कितना प्रीमियम मिला। तो यहां पे सबसे पहले बात करेंगे अच्छे शेयर्स की। सर ये अच्छे शेयर्स क्या होते हैं? अच्छे शेयर्स का मतलब जिसपे कोई भी डिफॉल्ट नहीं है। तो आपने 1 लाख शेयर्स ऑफर करे थे, बराबर, आपने एक लाख शेयर्स ऑफर करे थे, पर ये जो रणबीर और आलिया है ना, अपनी शादी को लेके बहुत ज्यादा बिजी थे, ये हमें पूरा पैसा नहीं दे पाए। तो यार रणबीर के 500 शेयर्स पे और आलिया के 400 शेयर्स पे कोई ना कोई डिफॉल्ट था, तो ये है बुरे शेयर्स, इनको हटाओ यार साइड में। तो पहली स्टेप है अच्छे शेयर्स पे जो प्रीमियम मिला। तो जैसे ही मैंने इसको कैलकुलेट करा तो यार ये कितने शेयर्स हो गए, 99,100 शेयर्स। तो 99,100 शेयर्स तो गुड शेयर्स है ना, इस पे तो पूरा पैसा आया, तो इस पे प्रीमियम भी पूरा आया होगा। तो 99,100 पे पूरा का पूरा 5 रुपए आपको मिला होगा। तो ये हो गई यार स्टेप नंबर 1, ये हो गई आपकी स्टेप नंबर 1। अभी उधर जाने से मना कर रहा है, मैं कुछ कर नहीं सकता इसका, इसको ऐसे लपड़ वप्पड़ तो मार नहीं सकते यार। चलो कोई बात नहीं, अपन ने थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज कर लिया। चलो, तो आपने 1 लाख शेयर्स ऑफर करे थे, जिसमें से डिफॉल्ट शेयर्स, डिफॉल्टर के शेयर्स मैंने माइनस कर दिए, तो रणबीर के 500 हटाए, आलिया के 400 शेयर्स हटाए। तो अब पता चला कि अच्छे शेयर्स कितने। अच्छे शेयर्स का मतलब जिसपे पूरा पैसा आया, तो अगर पूरा पैसा आया तो प्रीमियम भी पूरा आया, तो 99,100 पे पूरे 5 रुपए आपको प्रीमियम रिसीव करा होगा, बराबर। अब बात करते हैं यार बुरे शेयर्स की, तो रणबीर के 500 शेयर्स पे कौन सा कौन सा प्रीमियम आया, तो यार ऊपर फ्लो चार्ट पे चलते हैं। रणबीर ने सिर्फ एप्लीकेशन पे करा तो 500 शेयर्स पे उसने सिर्फ क्या दिया होगा, एप्लीकेशन वाला 1 रुपया प्रीमियम। तो यहां पे हो जाएगा रणबीर के 500 शेयर्स पे 1 रुपया प्रीमियम। तो ये आप कैलकुलेट कर लेना कि कितना आएगा, 500 रुपीज। इसको भी यार मैं कैलकुलेट करके बता ही देता हूं। तो ऑन the by 99,100 into 5 rupees, तो this is 4,95,500। और अब बात करते हैं आलिया जी की, तो यार आलिया के पास 400 शेयर्स थे और आलिया ने क्या क्या पे करा, एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट। तो इधर देखो यार फ्लो चार्ट में आलिया ने पे करा एप्लीकेशन और अलॉटमेंट, इसका मतलब उसने ये एक प्लस दो तीन रुपए का प्रीमियम पे करा होगा। तो आलिया ने सिर्फ और सिर्फ 1 रुपये एप्लीकेशन और 2 रुपए अलॉटमेंट पे, पे करे, तो 400 इंटू तीन बारह सौ रुपए ये हो गया यार। अब आप इसको ऐड कर दो तो 49,5500 मतलब 4,95,500 प्लस 500 रुपए प्लस 1200 रुपए, कंपनी को जो टोटल प्रीमियम रिसीव हुआ that is 4,97,200। तो यहाँ पे मैं BALANCE SHEET में लिख देता हूं, मैंने रेडी रखा हुआ है 4,97,200। तो this is the total premium received. इसका मतलब सर एसपीआर की टैगलाइन क्या थी, वापस से बोलना, तो एसपीआर की जो टैगलाइन थी that is तू जो मिला, मतलब जो जो प्रीमियम मिला बस उसी को ऐड कर लो। अब आपको जो जो प्रीमियम मिला कैसे ऐड करोगे, स्टेप नंबर 1, अच्छे शेयर्स पे जो प्रीमियम मिला तो अच्छे शेयर्स वो जिसपे कोई भी डिफॉल्ट नहीं था उस पर पूरा प्रीमियम ले लो। एंड स्टेप नंबर 2, जो डिफॉल्ट शेयर्स है जिसपे कोई ना कोई प्रॉब्लम हुई, कोई ना कोई पैसा नहीं आया, उसमें बस ये देख लो कि उस पर कौन सा कौन सा प्रीमियम रिसीव हुआ है। तो number of shares allotted into जो जो प्रीमियम मिला है वो बस ऐड कर लो। तो ये हो गया हमारा सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व का अमाउंट। अब दोस्तों यहाँ पे आके बात करते हैं शेयर फोरफीचर अकाउंट में जो अमाउंट आएगा BALANCE SHEET के अंदर उसका, तो इसकी एक टैगलाइन है, पर इस टैगलाइन को अपन थोड़ा सा बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग बात कर लेते हैं किस चीज की, कि टोटल फोरफीचर अमाउंट कैसे कैलकुलेट होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को क्लास में समझाया जाता है कि फोरफीचर का अमाउंट कैसे निकलता है, पर फिर भी मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूं। तो दोस्तों ध्यान रखना कि फोरफीचर का अमाउंट निकालने के सिर्फ दो केसेस हैं या दो मेथड है। पहला केस या पहला मेथड वो जब सिर्फ और सिर्फ शेयर होल्डर ने एप्लीकेशन पे कराए। तो ये जो पहला फॉर्मूला है ना वो सिर्फ तभी यूज होगा जब शेयर होल्डर ने सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे कराए और कोई भी पैसा पे नहीं करा। वापस से बोल रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे होना चाहिए। तो कैसे निकलेगा जनाब? तो यार शेयर फोरफीचर निकलेगा number of shares applied, number of shares applied into the application call. जब मैं बोल रहा हूं एप्लीकेशन कॉल तो ये इंक्लूसिव ऑफ प्रीमियम होना चाहिए। तो सामने वाले ने जितने भी शेयर्स अप्लाई करे थे इनटू एप्लीकेशन का कॉल इंक्लूसिव ऑफ प्रीमियम। अब जो हमारा कंपनीज एक्ट का सेक्शन है वो हमें प्रीमियम के अमाउंट को फोरफिट करने से मना करता है। तो आपने जब number of shares applied into application call inclusive of premium ले लिया ना, तो वहां पे आ जाएगा कंपनीज एक्ट का सेक्शन और वो बोलेगा कि भैया प्रीमियम को फोरफिट नहीं करने का, तो हमें प्रीमियम रिमूव करना पड़ेगा। पर प्रीमियम आप ले सकते हो सिर्फ और सिर्फ अलॉटेड शेयर्स पे। तो यार प्रीमियम का amount into number of shares allotted minus क्या करा, प्रीमियम का amount into number of shares allotted. तो यार करके देख लेते हैं, कंफ्यूजन नहीं रखना। देखो यहां पे जो लैंग्वेज लिखी है इन्होंने, ये केस जो है ये मेथड कब यूज करने का बोला, जब सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे करा है। हमारे पास दो दो यार शेयर होल्डर्स है जिन्होंने डिफॉल्ट करा, एक रणबीर और एक आलिया। जल्दी से यहाँ पे जो फ्लो चार्ट है उसमें देख के बताओ कि सिर्फ एप्लीकेशन किसने पे करा, रणबीर ने या आलिया ने? तो आंसर है रणबीर। रणबीर वो शेयर होल्डर है जिसने सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे करा और कुछ भी पे नहीं करा, बराबर बात। सो लैंग्वेज बोल रही है नंबर ऑफ शेयर्स अप्लाइड, तो नंबर ऑफ शेयर्स अप्लाइड कितने हैं, 500 into the application call inclusive of premium. तो यहाँ पे जो 3 रुपए ये इंक्लूसिव ऑफ प्रीमियम है ना, तो मेरी स्टेप नंबर 1 हो जाएगी रणबीर के लिए number of shares applied 500 into application call 3 रुपए इंक्लूसिव ऑफ प्रीमियम। तो रणबीर से मुझे टोटल पैसा मिला 1500 रुपए minus premium on allotted shares. तो यार प्रीमियम कितना था, तो भाई साहब यहां पे मैं कलर, अलग कलर से हाईलाइट कर लेता हूं। प्रीमियम है एप्लीकेशन पे 1 रुपया और ये आपको रिमूव करना है अलॉटेड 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 शेयर्स पे। अलॉटेड शेयर्स कितने हैं, 500, ऊपर वाले अलॉटेड नीचे वाले अप्लाइड। तो यहां पे हो जाएगा 1 रुपया प्रीमियम अलॉटेड शेयर्स 500 पे, तो ये आ जाएगा 500। तो इसका जो फोरफीचर अमाउंट है that is 1000 rupees. Total हमने रणबीर से 1000 रुपीस का अमाउंट फोरफीट करा है, बस इतना सा अपने को ध्यान रखना है। अब तुम लोग बोलोगे कि सर क्या ही फर्क पड़ा, अब अप्लाइड बोलो या अलॉटेड बोलो, है तो दोनों 500 ही। अरे दादा ये वो केस है जहां पे अप्लाइड और अलॉटेड सेम है। अगर प्रोराटा होता जैसे ये वाला केस और आलिया ने अगर सिर्फ एप्लीकेशन पे करा होता तो कोई सा भी ले लो नहीं चलता। इसलिए जो मैंने लैंग्वेज लिखवाई है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना प्लीज। अगर तुम लैंग्वेज के साथ खिलवाड़ करोगे, तुम words word to word follow नहीं करोगे तो तुम्हारा आंसर सही नहीं आएगा। इसलिए मैं जो बोल रहा हूं यार ये 15 सालों का एक्सपीरियंस है कि ये कॉन्सेप्ट मैंने बनाए, प्लीज इसको चैलेंज मत करना। जो मैं बोल रहा हूं भरोसा करके फॉलो कर लेना, तुम्हारी BALANCE SHEET कैलकुलेटर पे टैली हो जाएगी। तो यार क्या फॉर्मूला बोला, अगर सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे कराए तो एक बार फिर से number of shares applied into application call minus premium on allotted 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 shares, premium सिर्फ अलॉटेड शेयर्स पे ही माइनस होता है। तो ये आ गया हमारा रणबीर का फोरफीचर का अमाउंट। अब जरा बात कर लेते हैं यार आलिया की। आलिया भी वेट कर रही है हमारा।
मेरा। चलो बात सुनो ध्यान से। अब अगर मैं आलिया की बात करूं तो आलिया ने एप्लीकेशन के बाद और भी कुछ पे कर दिया, तो चलो मेथड नंबर टू की तरफ चलते हैं। हमारी मेथड नंबर टू है कि अगर एप्लीकेशन के बाद कोई और कॉल भी पे कर दिया, चाहे अलॉटमेंट फर्स्ट कॉल या सेकंड कॉल, देखो सेकंड कॉल पे कर दिया तो फोरफिट होता ही नहीं है। तो अगर एप्लीकेशन के बाद या तो शेयर होल्डर ने अलॉटमेंट भी पे कर दिया या अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल दोनों पे कर दिए, तो इस केस में फॉर्मूला थोड़ा सा डिफरेंट है जनाब। फॉर्मूला क्या है जनाब? तो फॉर्मूला है number of shares allotted, allotted shares लेना है इनटू ऑल कॉल्स पेड, जो जो कॉल पे करे ना उन सबको ले लो और उन सब में से एक्सक्लूडिंग प्रीमियम करना, मतलब प्रीमियम को हटा दो, क्योंकि कंपनीज एक्ट का वो सेक्शन आ जाएगा कि प्रीमियम को आप फोरफिट नहीं कर सकते, प्रीमियम को आप फोरफिट नहीं कर सकते हो। बात समझ में आई? सो यार सिंपल सी बात है, क्या क्या करना है एक बार वापस से देख लेते हैं। आपको लेना है नंबर ऑफ शेयर्स अलॉटेड, यहां पे अप्लाइड शेयर से कोई लेना देना नहीं है, इनटू ऑल कॉल्स पेड, जो जो कॉल पे करे ना उन सबको ऐड कर लो और उसमें से प्रीमियम को हटा दो। तो चलो करके देखते हैं, क्योंकि बोलूंगा कितना ही समझ में नहीं आएगा। आलिया के केस में नंबर ऑफ शेयर्स अलॉटेड कितने हैं? चार सौ। तो पहले मैं ले लेता हूं number of shares चार सौ into all calls paid, Alia ने जो जो कॉल पे करे उन सबको ऐड कर लेते हैं। तो यार आलिया ने पे करा है यहाँ पे एप्लीकेशन और अलॉटमेंट, तो थ्री प्लस सिक्स ये ऐड कर लूंगा, एक्सक्लूडिंग प्रीमियम, तो इसमें से एक और दो रुपए प्रीमियम क्या करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। तो इधर देखो पहले मैं करूंगा थ्री प्लस सिक्स, तो एप्लीकेशन और अलॉटमेंट जो जो कॉल्स पे करे उसको पहले ऐड कर लिया, माइनस एक रुपया प्रीमियम, माइनस दो रुपये प्रीमियम अलॉटमेंट का, तो ये जो होगा ये मेरा फाइनल कैलकुलेशन हो जाएगा। तो 400 शेयर्स पे three plus six nine minus one minus two, तो ये हो जाएगा सिक्स, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज। तो आपने आलिया के कितने पैसे जब्त कर लिए, फोरफिट कर लिए ट्वेंटी फोर हंड्रेड, और रणबीर के एक हजार रुपए आपने फोरफिट कर लिए। अब जैसे ही आपने टोटल फोरफीचर अमाउंट निकाल लिया ना, अब आपको यहां पे पर शेयर निकालना जरूरी है। टोटल फोरफिटेड अमाउंट को आपको पर शेयर में कन्वर्ट करना जरूरी है, तभी जाके आप एक्चुअल जो BALANCE SHEET में फोरफीचर में अमाउंट जाएगा ना वो निकाल पाओगे। तो चलो मैं करता हूं यहां पे इस एक हजार को डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ शेयर्स फोरफिटेड से, तो नंबर ऑफ शेयर्स फोरफिटेड एक हजार डिवाइडेड बाय पांच सौ, तो एक हजार डिवाइडेड बाय पांच सौ पर शेयर दो रुपए हो गया, पर शेयर दो रुपए हो गया। चौबीस सौ को डिवाइड करा नंबर ऑफ शेयर्स फोरफिटेड चार सौ से, तो पर शेयर सिक्स रुपीज हो गया। तो आपने पर शेयर यहां पे छह रुपए फोरफिट करे और यहां पे पर शेयर आपने दो रुपए फोरफिट करे। तो आपको अगर BALANCE SHEET में शेयर फोरफीचर का अमाउंट चाहिए ना, आपको फोरफीचर अमाउंट पर शेयर निकालना जरूरी है, ध्यान रखना। अब हम इसकी टैगलाइन पे जाते हैं, जो हमारी ट्रेडमार्क लाइन है उस पे जाते हैं। तो यार यहां पे तुम लोग थोड़ा सा देखो मैंने क्या लिखा है, मुर्दा शेयर्स पे जो पैसा आया। क्या बोला? मुर्दा शेयर्स पे जो पैसा आया। तो ये जो मुर्दा शेयर्स है ये कौन से शेयर्स है भाई, थोड़ा सा डर लग रहा है, ये तो ऐसी इमेजेस में डाल, बच्चे डर जाएंगे खाली फोकट, पहले डरते इस टॉपिक से, हटा इस इमेज को। हाँ भाई सुनो ध्यान से, मुर्दा शेयर्स पे जो पैसा आया, तो यार यहां पे अगर मैं कैलकुलेशन करूं, सबसे पहले रणबीर की, तो रणबीर के आपने 500 शेयर्स फोरफीट कर दिए, मार दिए, हत्या कर दी। तो रणबीर के 500 शेयर्स हुए कैंसिल, रणबीर के 500 शेयर्स हुए फोरफीट, मतलब 500 शेयर्स का आपने कत्ल कर दिया। पर इस 500 शेयर्स में से 300 शेयर्स का पुनर्जन्म हो गया। तो 500 जो फोरफीट करे थे उसमें से 300 का तो वापस से जन्म हो गया, तो वो तो जिंदा हो गए। तो 500 में से अगर 300 जिंदा हुए तो कितने मुर्दा हैं? अगर 500 शेयर्स आपने मारे थे जिसमें से 300 शेयर्स का पुनर्जन्म हो गया, रीश हो गए, तो ऐसे कितने शेयर्स हैं जो अभी भी मुर्दा है? 200 ना। और 200 शेयर्स पे रणबीर ने पर शेयर कितना पे करा था? तो ये देखो यार, रणबीर ने पे करा था 2 रुपए पर शेयर। तो 200 शेयर्स पे 2 रुपए हमारे पास पड़े, तो ये हो गया 400 रुपए। तो रणबीर के रिस्पेक्ट में शेयर फॉरफीचर में कितना पैसा पड़ा होगा? 400 रुपए, बराबर बात। अब अगर मैं बात करूं आलिया की, तो आलिया के कितने शेयर्स फॉरफीट करे थे, कितने शेयर्स कैंसिल करे थे, अरे कितने शेयर्स में खून कर दिया था यार? 400 शेयर्स का खून कर दिया था, जिसमें से 300 शेयर्स का रीइश्यू हो गया, पुनर्जन्म हो गया। तो आपने 400 शेयर्स को मारा, 300 वापस से जिंदा हो गए, तो कितने शेयर्स मरे पड़े? अरे कितने शेयर्स अभी भी मुर्दा है? 100 शेयर्स ना। तो यार यहाँ पे आलिया के 100 शेयर्स अभी भी मुर्दा हैं, मरे पड़े बेचारे। और आलिया ने पर शेयर कितना रुपया दिया था? ये 6 रुपए, तो पर शेयर आया 6 रुपए, तो ये हो गया 600। तो आपका टोटल फोरफीचर अमाउंट जो फोरफीचर अकाउंट में जाना चाहिए BALANCE SHEET के अंदर, दैट इज 1000 रुपीज। तो यार मैं जब BALANCE SHEET बनाऊंगा तो सब रेडी रखा है तुम्हारे लिए। 1000 रुपए जाएगा फोरफीचर में, 1000 रुपए कहां जाएगा? फोरफीचर में। बात समझ में आई? चलो अब बात आगे की करते हैं। अब हमें कैपिटल रिजर्व निकालना है। तो कैपिटल रिजर्व का एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो आपको फॉलो करना है शेयर होल्डर वाइज। आप कभी भी इस फॉर्मूले को क्लब करके, अरे क्लब करके नहीं कर पाओगे। आपको हर शेयर होल्डर के लिए फॉर्मूला बार बार लगाना पड़ेगा। मतलब ये फॉर्मूला रणबीर के लिए अलग लगेगा, आलिया के लिए अलग लगेगा। तो फॉर्मूला क्या है सर? तो फॉर्मूला बड़ा सिंपल है दोस्तों। अमाउंट फॉरफिटेड हमने ऊपर वाली स्टेप में निकाल ही लिया था ना कि रणबीर का 1000 और आलिया का 2400, divided by number of shares forfeited. तो अभी वो ऊपर निकाल ही लिया था, ये जो करा था ना डिवाइडेड बाय 500 डिवाइडेड बाय 400, ये वही स्टेप है। तो amount forfeited divided by number of shares forfeited minus loss on reissue. अरे माइनस क्या बोला? लॉस ऑन रीइश्यू बोला। 10 का शेयर 9 में रीइश्यू करा तो 1 रुपए का नुकसान, 10 का शेयर 8 में रीइश्यू करा तो 2 रुपए का नुकसान, बराबर बात। और into number of shares reissued, into क्या बोला? नंबर ऑफ शेयर्स रीइश्यूड। ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। तुम सोच रहे हो वहां पे खुद से बनेगा तो ऐसा नहीं होगा रे बाबा, तुमको ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। बस इतना सा फॉर्मूला याद कर लो। कैपिटल रिजर्व कभी जीवन में तुम्हारा गलत नहीं निकलेगा। तो यार देखो रणबीर की अगर मैं बात करूं, अगर मैं तुम लोगों से बात करूं रणबीर की, कितना अमाउंट इसका फोरफिट हुआ था? 1000 रुपए। तो 1000 डिवाइडेड बाय कितने शेयर्स फोरफिट हुए थे? 500। तो अगर तुम कैलकुलेट करोगे तो 1000 डिवाइडेड 500 2 रुपए आता है, माइनस लॉस ऑन रीइश्यू। अब जरा यहां पे रीइश्यू की वो इंफॉर्मेशन पढ़ो। रणबीर के शेयर्स 9 रुपए में इशू हुए थे, 300 शेयर्स, 300 शेयर्स रीइश्यू हुए थे 9 रुपए में। तो यार 10 का शेयर 9 में रीइश्यू हुआ तो 1 रुपए का नुकसान, तो ये माइनस लॉस ऑन रीइश्यू, तो 2 में से 1 रुपया नुकसान हटा तो कितना बचा 1, और इन टू 300 शेयर्स रीइश्यू हुए तो इसका जो कैपिटल रिजर्व का अमाउंट है वो है 300 रुपए। सिंपल। क्या करा सर?
Amount forfeited divided by number of shares forfeited minus loss on reissue और into number of shares reissued. ये फॉर्मूला याद करके जाओगे, मजा आ जाएगा कैपिटल रिजर्व निकालने के लिए, इसमें और दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। पर जब मैं बात करूंगा आलिया की, सेम फॉर्मूला यार, फॉर्मूला एकदम सेम है, बस अमाउंट चेंज हो जाएंगे। आलिया का फोरफिटेड अमाउंट कितना था? 2400, देखो ऊपर लिखा हुआ है, ये रहा आलिया का फोरफिटेड अमाउंट। तो 2400 divided by number of shares forfeited, Alia के कितने शेयर्स फोरफिट हुए थे? 400, तो 2400 डिवाइडेड बाय 400 कितना हो गया? 6 रुपए, माइनस लॉस ऑन रीइश्यू। तो जरा चेक करते हैं आलिया के कितने शेयर्स रीइश्यू हुए थे? 300, क्या भाव में? 8 रुपए में। तो 300 शेयर्स 8 रुपए के भाव के हिसाब से रीइश्यू हुए थे, 10 का शेयर 8 में रीइश्यू हुआ तो नुकसान कितने का? 2, तो 6 माइनस 2 कितना बचा? 4, और इनटू 300, तो यार ये हो जाएगा 1200। तो यहां पे अगर मैं टोटल कैपिटल रिजर्व बोलूं तो कितना आना चाहिए? 1500, 1500, 1500। तो यहां पे फाइनल फिगर 1500 रुपए आ जाएगा मेरा कैपिटल रिजर्व। लाइबिलिटी साइड की सारी चीजें कैलकुलेट हो चुकी है, तो एक बार टोटल निकाल ले। चलो इधर देखो यार, तुम्हारे पास कैलकुलेटर है, तुम भी थोड़ी मेहनत करो, मैं तो कर ही रहा हूं। Nine lakh ninety seven thousand share capital का अमाउंट प्लस four lakh ninety seven thousand two hundred आपका एसपीआर का अमाउंट प्लस एक हजार रुपए आपका शेयर फोरफीचर प्लस पंद्रह सौ रुपए आपका कैपिटल रिजर्व का अमाउंट, तो ये आ रहा है fourteen lakh ninety six thousand seven hundred. तो BALANCE SHEET की लाइबिलिटी साइड का टोटल आ गया fourteen lakh ninety six thousand seven hundred, बराबर बात। चलो अब हम आखिरी चीज जाते हैं कि और ये बैंक अकाउंट कैसे कैलकुलेट होता है। तो इधर देखो, बैंक अकाउंट में मैंने तुम्हारे लिए 3 स्टेप लिखी है, टोटल 3 स्टेप में बैंक अकाउंट फिनिश। पहली स्टेप, अच्छे शेयर्स पे जो पैसा मिला, अरे क्या लिखा है? अच्छे शेयर्स पे जो पैसा मिला ये आएगा बैंक अकाउंट में। सेकंड स्टेप क्या लिखी है? अरे बुरे शेयर्स पे जो पैसा मिलेगा वो, तो पहले अच्छे शेयर्स का पैसा ले लो, फिर बुरे शेयर्स का पैसा ले लो। एंड फाइनली, फाइनली हमें चाहिए री इशू पे जो पैसा मिला। अरे री इशू पे जो पैसा मिला, तीसरी स्टेप क्या है? री इशू पे जो पैसा मिला। चलो यार अब तुम सब लोग आंखें बंद करके मुझे गिनाओ। स्टेप नंबर 1 क्या थी? अच्छे शेयर्स पे जो पैसा मिला, बराबर। दूसरी स्टेप क्या थी? बुरे शेयर्स पे जो पैसा मिला। और तीसरा क्या था? री इशू पे जो पैसा मिला। सुनो, वीडियो पॉज करो, आंख बंद करके खुद को 3 बार ये गिना दो, अच्छे शेयर्स पे जो पैसा मिला, बुरे शेयर्स पे जो पैसा मिला, री इशू पे जो पैसा मिला। बस 3 बार खुद को यार करवा दो ये याद, और फिर ये वीडियो को आगे प्ले करना। सो, अब अगर ये 3 स्टेप याद हो गई ना, तो मस्ती के साथ यहाँ पे करते हैं। पहले अच्छे शेयर्स पे जो पैसा मिला, तो मैं तुम्हें पहले भी बता चुका हूं कि यार कंपनी ने जन्म दिया, ऑफर करे 1 लाख शेयर्स, फिर इसमें से 500 शेयर्स रणबीर के कत्ल कर दिए, 400 शेयर्स आलिया के कत्ल करके मार दिए गए, बराबर बात। तो ये बुरे शेयर्स है ना, इनको हटा दो। अच्छे शेयर्स कितने हैं? 99,100 शेयर्स, और इस पे पूरा पैसा मिला होगा, तो इसमें मिला होगा हमें 15 रुपए। तो यार 99,100 इंटू 15 रुपए, ये 14,86,500। तुम चाहो तो यार इसको एम प्लस में भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
फिर बात करते हैं बुरे शेयर्स की। बुरे शेयर्स पे जो पैसा मिला, तो यार पहला है रणबीर। तो रणबीर के पास से 500 शेयर्स, जिस पे उसने आज तक सिर्फ एप्लीकेशन का 3 रुपए पे करा। रणबीर ने अपने 500 शेयर्स पे सिर्फ और सिर्फ 3 रुपए एप्लीकेशन पे पे करें, तो यार ये हो गया 1500 रुपए। इसी का अगर दूसरी बात करूं आलिया की, आलिया भी तो बुरी थी ना यार, उसके भी तो बुरे शेयर्स थे, तो आलिया ने अपने बुरे शेयर्स 400 पे सिर्फ क्या पे करा, एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट। तो देख लेते हैं यार कितना है, 3 और 6 9 रुपए, तो यार यहां पे आ जाएगा 9 रुपए, तो ये हो गया 3600 रुपीज। सी स्टेप थी हमारी री इशू पे जो पैसा मिला, तो री इशू में भी यार दो पार्ट हो जाएंगे, एक रणबीर 300 शेयर्स री इशू हुए 9 रुपए के हिसाब से 2700 रुपए, एंड सेकंड पार्ट हो जाएगा आलिया, आलिया के 300 शेयर्स री इशू हुए 8 रुपए के हिसाब से, तो ये हो जाएगा 2400। बस इनको याद कर लो यार, ये हमारी तीन स्टेप्स है जो हमें अच्छे से याद होनी चाहिए। अब इन तीनों का अमाउंट ऐड कर लेते हैं यार कैलकुलेटर पे, अगर तुमने एम प्लस में नहीं डाला तो अलग से ऐड कर लो। Fourteen lakh eighty six thousand five hundred plus पंद्रह सौ प्लस छत्तीस सौ प्लस सत्ताईस सौ और प्लस चौबीस सौ, तो इन सब का टोटल आ गया fourteen lakh ninety six thousand seven hundred, fourteen lakh ninety six thousand seven hundred. So यार यहां पे बैंक अकाउंट के लिए मैं लिख रहा हूं fourteen lakh ninety six thousand seven hundred और यही टोटल हो जाएगा fourteen lakh ninety six thousand seven hundred. तो क्या तुमने पूरी BALANCE SHEET कैलकुलेटर पे सॉल्व कर ली? क्या तुमने पूरी कैलकुलेटर पे BALANCE SHEET सॉल्व कर ली और मैच भी होगी एक बार में? बस इसी को तो बोलते हैं यार जादू। तो बहुत कम समय में हमने पूरी BALANCE SHEET का पोस्टमार्टम कर लिया। ये कॉन्सेप्ट जितना डिफिकल्ट था हमने उतना ही ज्यादा इजी वे में करा, हमने इसको कैलकुलेटर पे सॉल्व करा। पर एक बार मेरा रिकॉल करवाना तो बनता है कि कहां पे क्या यूज हुआ। तो यार सबसे पहले, सबसे पहले कैलकुलेशन ऑफ SHARE CAPITAL। तो इसकी जो टैगलाइन थी, जो ट्रेडमार्क लाइन मैंने बोला था, जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू। क्या बोला था? जिंदा शेयर्स की फेस वैल्यू, बराबर बात। सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व, तू जो मिला तो जो जो प्रीमियम मिला है चुपके से ऐड कर लो यार। नेक्स्ट है शेयर फॉरफीचर, मुर्दा शेयर्स पे जो पैसा मिला है वो, तो इसके लिए पहले share forfeiture amount calculate करना जरूरी है। एंड यार कैपिटलिज्म में तो सिंपल सा फॉर्मूला फॉलो करना है। एंड आखिरी में था बैंक अकाउंट, तीन स्टेप, अच्छे शेयर्स पे जो पैसा मिला, बुरे शेयर्स पे जो पैसा मिला और री इशू पे जो पैसा मिला। देखो दोस्तों यहां पे मैंने तुम्हें पूरा समझा दिया, मैं pdf भी यार लिंक अटैच कर दूंगा वीडियो के नीचे, तुम लोग डाउनलोड करके पूरा नोटबुक कंप्लीट कर लेना। पर अगर तुम्हें लगता है कि एक बार वीडियो देखने से तुम्हें पूरा कॉन्सेप्ट आ जाएगा और तुम एग्जाम में BALANCE SHEET पूरी सही बना लोगे, नहीं, नहीं पॉसिबल है। तो तुम्हें करनी पड़ेगी इसकी प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस। तो यार प्रैक्टिस के लिए ये क्वेश्चन दो बार और सॉल्व कर लेना बिना देखे, तो तुम्हारी पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मिलते हैं, मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे ऐसा ही कोई डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट मैं कम से कम समय में तुम्हारे साथ सॉल्व कर लूंगा। तब तक के लिए बाय बाय।